कस्टमर का विश्वास भरोसा कैसे चीते दूस्तों डारिक से लिंग बिजनस में प्रोड़क्ट सेलिंग इक बहुत एहम पाठ है जो व्यक्ति प्रोड़क्त से बहुत अच्छे से कर पाता है वह इस बिजनस में बहुत तेजी से आगे बढ़ जाता है वो कहीं भी लोगों को जोइन करा सकता है और बहुत तेज गती से अपनी टीम को बना सकता है और साथ ही में ये व्यक्ति अपनी टीम को भी सिखा सकता है कि प्रोड़क को आसाने से कैसे सेल करना है और जो व्यक्ति प्रोड़क सेल करने में दिक्कतों सामना करता है वो खुद भी आगे नहीं बढ़ता है और अपनी टीम को भी तेजी से आगे नहीं बढ़ा पाता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बाते बताने वाला हूं जो अगर आपने एपलाई की तो डेफिनिटली आप कस्टमर्स के भरोसे को जीत पाए जी हाँ दोस्तो ये ब्रहमास्तर है इसके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है अगर आप भरोसे के लायक है तो दुनिया आपके उपर भरोसा करेगी अगर आप भरोसे के लायक नहीं है तो कोई भी व्यक्ति आपके उपर भरोसा नहीं करेगा गलती से कोई एक बार विश सेल करना चाहते हैं तो इमानदारी सबसे पहली चीज़ है आपको खुद को ये सवाल पूछना है कि अगर मैं इस कस्टमर की जगा पे होता तो मैं कौन से प्रोड़क पर्चेस करता किस मात्रा में प्रोड़क पर्चेस करता क्या इस कस्टमर को इस प्रोड़क की कि इस प्रोड़क की मुझे कोई भी जरौत नहीं थी और इस व्यक्ति ने अपना फाइदा निकलने के लिए मुझे प्रोड़क दे दिया तो उसके बाद वो व्यक्ति आपके उपर विश्वास कभी नहीं करेगा और बात यहां पर अटक नहीं जाती है वो दूसरे पांच ल पहला सवाल तो क्या मुझे इस प्रोड़क की जरौत है ठीक है अगर मैं उसकी जगह पर होता तो मैं यह प्रोड़क पर्चेस करता और अगर करता तो कौन-कौन से प्रोड़क पर्चेस करता और किस मात्रा में पर्चेस करता जो आप खुद को देना चाहते हैं वहीं दू व्यक्ति की तरह काम करना शुरू करेंगे और आपकी ओनेस्टी जो है वो अगले व्यक्ति को definitely feel होगी आज दी तो कल पता चलेगी और आप अपना एक रेप आप बिल्ड करेंगे कि यह जो व्यक्ति यह सिर्फ सेल्स में नहीं है यह हमारे बारे में पहले सोचता है और अपन ही प्रोडक्स यहां पर देना तो यह सबसे पहली जिस आपको apply करने की ज़रूत है advice number two अच्छे दिखे यहां पर एक line में आपको बताना चाहूंगा कि लोग आपको सुनते बाद में है देखते पहले है जी हाँ दोस्तो मैं repeat करूंगा लोग आपको सुनते बाद में है देखते पहले है आपको देखके उसको लगना चाहिए कि आप भरोसे के लायक है आपको अच्छा dressing करना बहुत ज़्यादा ज़रूर है दोस्तों, अगर sales के business में दूसरों को विश्वावती लाना है, तो अच्छा दीखना बहुत ज़्यादा ज़रूर है, यहाँ पर खुद के ओपर थोड़ा खर्चा कीजिए, आप अपने dress code के ओपर better हो जाएए, आप व इस product की marketing करते हैं, जो product लोगों को sale करना चाहते हैं, उस रूप से आपका addressing होना बहुत ज़रूरी है, दुनिया में कोई भी व्यक्ति जब आपको देखता है, तो वो 10 second के अंदर आपको पूरा उपर से नीचे तक scan करने के बाद उस व्यक्ति को लगता है कि इस व्यक्ति के गलती निकलते हैं, अपने plan की गलती निकलते हैं, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगा, सबसे पहले आप है, उसके बाद में आपकी company है, उसके बाद आपके products है, तो आप ही reject होगे, तो वो व्यक्ति आपकी company और product के बारे में विल्कुल जानना नहीं चाहता, इसलिए अच्छे दिखना, ये दूसरी requirement है, आप खुद को आईने में देखिए, और खुद को एक सवाल पूछे, कि अगर ऐसा दिखने वाला कोई व्यक्ति मेरे पास आके कोई बात करे, मुझे कुछ बेचने की कोशिश करे, या फिर मुझे कोई opportunity दिखाने की कोशिश करे, तो क् अच्छे दिखे, भड़िया दिखे कि लोग आपकी बात को सुनना चाहिए, क्योंकि लोग आपको देखते पहले सुनते बाद में हैं, अपने प्रोडुक्स के लिए पागलदा हो जाये, अपने कस्टमरस के लिए पागल हो जाये, बहुत से लोग ये training देते हैं कि अपने products के लिए passion create कीजिए लेकिन मैं आपको कहता हूं product के लिए passion create मत कीजिए अपने customers के लिए passion create कीजिए आपके लिए ज्यादा important क्या है आपके products ही आपका customer, मैं आपको कहता हूं आपका customer आपकी बात नहीं सुनने वाला है, तो यहाँ पे मैं आपको कहिना चाहूँगा, कि आप लोगों के औरियेंटेट बनिये, यानि कि पीपल औरियेंटेट बनिये, लोगों को महत्वत दीजे, आप लोगों के लिए excited हो जाईए, आप लोगों को महत्व दीजे, आपके लिए products important नहीं, यह लोग important है, क्योंकि यह जो विजनस है, यह लोगों का विजनस है, एक बार अगर आप एक अच्छे व्यक्ति की image create कर देंगे, तो बहुत से लोग आपके साथ जुडएंगे, तो आप लोगों की बात सुनिये, उनकी complaint सुनिये, उनके feedback सुनिये, और उस feedback पे काम कीजे, बहुत से लोग क्या करते हैं, एक बार product sale कर दिया, पैसा आगे बात खतम होगे, उसके बाद उस व्यक्ति की बात नहीं सुनते हैं, अरे यहाँ पे तो काम हो चुका है, वो कहते हैं ना, इस गन्ने में से तो जूस निकल चुका है, अब इसका कोई काम नहीं है, लेकिन दोस्तों, आप product sale करने के बाद, जब feedback लेते हैं, और complaints को सुनते हैं, सुनने से यह आदा problem खतम हो जाता है, बहुत से लोग इसलिए खूश है, क्योंकि आपने उनकी बात सुनी, तो सुनियें, और सुनने के बाद उस problem के उपर काम भी कीजिए, अब देखे, product sale तो हो चुका है, अब उस problem के उपर काम करने से, आपको और पैसा नहीं मिलने वाला, लेकिन आपका wrap or build होगा, आप उस व्यक्ति की दिमाज में एक impression create करेंगे, कि ये व्यक्ति सिर्फ अपना मतलब निकालने के लिए product sell नहीं कर रहा है, ये customers को feedback, customers के feedback लेता भी है, और customers के feedback के उपर काम भी करता है, इसलिए people oriented बनिये, लोगों के बात सुनिए, अपने products के लिए पागल मत हो जाईए, अपने लोगों के लिए पागल होने के आदद डालिए, आप एक शांदार व्यत्ति की image create करेंगे, एड़्वाइज नमबर फॉर, टेस्टीमोनियल्स दीजिए, दोस्तों टेस्टीमोनियल्स कोन नहीं देता है, आज कल आप देखिए, कोई भी tuition class वाले वो results के बाद, शहरों में बड़े-बड़े hoardings लगाते, देखिए हमारे सितारे, इस लड़के को इतने marks आए, हमारे 10 लड़के जो है वो medical में चले गए, 20 लड़के वो engineering में चले गए, यह हमारा result से, यह क्या है, यह testimonials से, आज आप देखिए, कि online gaming वाले भी testimonials दे रहे हैं, कि इस गेम से इस औरत ने इतना पैसा कमाया, यह भाई साप ने इतना पैसा कमाया, यह गाओं का व्यक्ति, खेतों में काम करते करते गेम करते हैं, लाखों रुपया कमारा है, उसकी कहानी सुनिये, रित्तिक रोशन साब आके बोलते हैं, उन्ही की जुवानी, उन्ही की कहानी, तो यह क्या है, यह testimonials देता है, दुनिया में हर व्यक्ति testimonials देता है, यह बिल्कुल ऐसा है कि जैसे आप कोर्ट में केस लड़ रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, आप एक वकील है, आप कितना भी चिलाएंगी, कितनी भी ताकत लगाएंगे, जज को पता है कि आप एक प्रोफेशनल वकील है, यह तो आपका काम है, लेकिन जैसे आप एक गवा पेश कर देते हैं, जज उसकी बात सुनता है, क्योंकि गवा जो है, वो कोई प्रोफेशनल नहीं है, वो कोई सीखा सीखा यादमी नहीं है, उसकी बातों में सच्चाई की महक आती है, तो जब कोई तीसरा व्यक्ति आ करे बोलता है, कि यह व्यक्ति जो बोल रहा है, वो बिल्कुल सही बोल रहा है, या पिर मैंने देखा था, इस व्यक्ति ने ऐसा किया, एक ऐसा व्यक्ति जिसको उस केस से कोई लेना देना नहीं है, तब judge को वो सबसे ज़्यादा असर करता है तो आप अपने products के बारे में testimonials रखे आप 100 बात बोल लीजी अपने product के बारे में आपका customer सोच रहा है कि आप तो बोलने वाले है क्योंकि आप तो sell करने हैं लेकिन आपके पास 2-3 video है ऐसे लोगों के जिनको इस product से फाइदा मिला है तो वो लोगों की बाते आपके customer को सबसे ज़्यादा आसर करते हैं इसलिए testimonials का हमेशा इस्तमाल करें आपके पास बढ़िया से testimonials होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिसमे product को आप sell करना चाहते है उसके testimonials अपने पास रखे और आपकी team में जिस भी व्यक्ति को अच्छे result मिले उसके testimonials videos भी बनाए और उसको अपने WhatsApp ग्रूप में भी ज़रूर share करें जिससे कि और लोग भी इसका फाइदा उठा सकें तो चोथी advice है कि testimonials यानि कि अपने गवा ज़रूर पेश करें advice नमबर फाइक सिर्फ अच्छा बोले यानि कि कभी भी किसी के भी बारे में बुरा ना बोले खास करके दूसरी company या दूसरे products के बारे में कभी भी गलत ना बोले अगर आपको कोई भी व्यक्ति कहता है कि ये product तो ऐसा है इस company का product ऐसे आप उसकी बात सुनिये और अगर आपको लगता है कि वो बात सही है तो आप उसकी भी तारिफ पीजिए चुकि आपका customer सोच रहा है कि आप अपने competitor की तारिफ ने करेंगे उसके बारे में गलत बोलेंगे जो व्यक्ति दूसरे के बारे में गलत बोलता है दूसरों की line छोटी करने की कोशिश करता है वो व्यक्ति छोटा हो जाता है इसलिए कभी भी अपने competitor के बारे में गलत ना बोले दूसरी company के बारे में दूसरे products के बारे में गलत ना बोले अगर आपके पास information नहीं है तो आप ये कह सकते हैं कि मुझे उनके बारे में जानकारी नहीं है मुझे हमारे products के बारे में जानकारे मैं इसके बारे में बातचित कर सकता हूँ लेकिन यहाँ पे एक psychology break करने की बात है अगर आपका customer compare कर रहा है या दूसरे products की बात कर रहा है आप उसके बारे में negative बोलते हैं तो वो सोच रहा है कि आप एक आम आदमी एक बहुत ही common salesman है ठीक है लेकिन अगर आप उससे विपरित काम करते हैं तो आप उसकी psychology को break कर देंगे और वो आदमी सोचेगा कि कुछ भी हो लेकिन यह आदमी अच्छा है क्योंकि हर चीज़ में अच्छी चीज़े देखता है positive चीज़े देखता है तो आपकी positive impression यहाँ पे create होगी यह अच्छी impression create होगी जो एक repo build करने में मदद करेगी वह इस वीडियो के comment section में जाके जरूर बताए और कौन सी एडवाइज आप अप्लाइ करने वाले वह भी जरूर बताए मिलते आगले वीडियो में wish you all the best, be the best